Market Wizards Section 35। क्या आप यह कह रहे हैं कि जब तक आप सोचते हैं कि फंडामेंटल जैसे ही आप उन्हें समझते हैं अपरिवर्तनीय है, तब तक आप दृढ़ता से डटे रहेंगे, चाहे पोजीशन आपके कितने भी अगेंस्ट क्यों न हो? राइट, बेशक अगर यह तिगुना भयानक है तो मैं प्रेशर को थोड़ा कम करने के लिए पोजीशन के आसपास ट्रेडिंग कर सकता हूं। मैं कहूंगा, ठीक है, यह भयावह लग रहा है, मुझे बायर्स के अलावा कुछ नहीं दिखता, मैं बायर्स के साथ क्यों न जुड़ जाऊं और देखूं कि क्या मैं कुछ पैसे कमा सकता हूं। बोलने के मामले में मैं अपने आप को अलग थलग कर लेता हूं। मेरे पास एक फंडामेंटल अप्रोच है जिस पर मैं दिल से विश्वास करता हूं, लेकिन मैं इसे मार्केट में देखने वाले शॉर्ट टर्म उत्साह और तीव्रता से अलग करने की कोशिश करता हूं। इसलिए भले ही उस प्रकार की पोजीशन में शॉर्ट हूं, मैं टाइम टाइम पर खरीदार बन सकता हूं। क्या आप वास्तव में उन पीरियड्स के दौरान लॉन्ग टाइम तक नेट पर जा सकते हैं, या क्या आपकी पोजीशन पूरी तरह से शॉर्ट और फ्लैट के बीच फ्लक्चुएट करती है? यह दूर दूर तक फ्लैट नहीं होगा, क्योंकि उस प्रकार की परचेज बहुत ही शॉर्ट टर्म परसेप्शन पर आधारित होती है। मैं पोजीशन का 20, 30 या 40% ले सकता हूं और उसके साथ ट्रेड कर सकता हूं। यदि आप किसी विशेष स्टॉक में बहुत नेगेटिव और शॉर्ट हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि इंडस्ट्री बेरिश हो, तो क्या आप कभी-कभी अपनी शॉर्ट पोजीशन के मुकाबले उस ग्रुप में एक और स्टॉक खरीदकर खुद को बचा सकते हैं? मैंने कई बार इसकी कोशिश की है, लेकिन आमतौर पर मुझे यह अनसक्सेसफुल ही लगा है। इसकी ट्रेंड यह होती है कि मुझे एक के बजाय दो प्रॉब्लम दे देता है। आमतौर पर दूसरी तरफ दूसरे स्टॉक के बारे में आपका ज्ञान अपेक्षाकृत कम होगा, क्योंकि आप इसे हेज के रूप में उपयोग करने के लिए बस समझ रहे हैं। यदि आपकी प्रॉब्लम इतनी बड़ी है कि आपको उससे बचाव करने की आवश्यकता है, तो पूरी तरह से अलग पोजीशन लेने के बजाय सीधे प्रॉब्लम का समाधान क्यों न करें। मान लीजिए कि आपके पास एक पेपर स्टॉक की कमी है और पेपर स्टॉक तेजी से बढ़ रहा है, इसलिए आप इसके बदले में एक और पेपर स्टॉक खरीदते हैं। हो सकता है कि आपका शॉर्ट स्टॉक और अधिक बढ़ जाए, शायद दूसरा स्टॉक और ऊपर जाएगा, कौन जानता है। यदि आपने कोई गलती की है तो गलती से निपटें, इसे मिक्स्ड करके बढ़ाओ मत। अलग पर्सेप्शन कंसेप्ट के अलावा आपके ट्रेडिंग फिलोसफी के कुछ दूसरे एलिमेंट क्या है? ऐसा कुछ भी नहीं है जो इतना स्पेसिफिक हो। मैं स्टॉप लॉस ऑर्डर आदि का उपयोग नहीं करता। मैं वीकनेस या स्ट्रेंथ पर परचेज के बारे में किसी रूल का उपयोग नहीं करता। मैं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन को नहीं देखता। मैं चार्ट का उपयोग नहीं करता।
आप चार्ट का बिल्कुल भी उपयोग नहीं करते। चार्ट मुझे खाली छोड़ देते हैं। मैं स्टॉक को देखता हूँ। इसका एक शानदार चार्ट है। चार्ट का आधार इस प्रकार है। और फिर यदि यह थोड़ा और ऊपर जाता है तो यह एक एक्चुअल ब्रेकआउट है। ब्ला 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 ब्ला। वे सभी मुझे एक जैसे लगते हैं। मैं उन्हें देखकर कंटाल जाता हूँ। लेकिन केवल इंफॉर्मेशनल अप्रोच से क्या आप चार्ट का उपयोग यह देखने के लिए एक क्विक और आसान तरीके के रूप में नहीं करते हैं कि किसी स्टॉक ने पिछले कुछ वर्षों में कहाँ ट्रेंड किया है? शेयरों को करीब से देखने से मुझे प्राइस लेवल, तेज़ी के ट्रेंड, रेंज और इन सब के बारे में कुछ समझ मिलती है। मान लीजिए कि आप जानते हैं कि एक स्टॉक 10 डॉलर से 40 डॉलर तक चला गया है। क्या आपके लिए यह मायने नहीं रखेगा कि यह 10 डॉलर से 40 डॉलर तक कैसे गया? इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्या आपके पास कोई ट्रेडिंग रूल है जिसे आप डिफाइन कर सकें? मुझे ट्रेडिंग रूल का एक एग्जाम्पल दीजिए। एक सामान्य एग्जाम्पल यह हो सकता है, किसी पोजीशन में आने से पहले मुझे ठीक ठीक पता होता है कि मैं कहाँ से बाहर निकल रहा हूँ। ज़रूरी नहीं कि यह एक रिस्क कंट्रोल रूल हो। नहीं, मेरे पास स्टॉप या उद्देश्यों के बारे में कोई रूल नहीं है। मैं बस उन शब्दों में नहीं सोचता। लगभग एक महीने पहले मेरे पास तंबाकू का स्टॉक कम हो गया था। मेरा आर्ग्यू यह था कि यदि वादी केस जीत जाता है तो स्टॉक बहुत नीचे चला जाएगा, लेकिन यदि वादी हार जाता है तो स्टॉक बहुत अधिक नहीं बढ़ेगा, क्योंकि तंबाकू कंपनियाँ कभी भी एक केस नहीं आ रही है तो स्टॉक बहुत अधिक नहीं बढ़ेगा। यह वास्तव में न्यूज़ है। यह अलग परसेप्शन का एक एग्ज़ाम्पल है। यह देखना इंटरेस्टिंग होगा कि मैं कितना खोऊँगा, क्योंकि मेरी बेसिक थ्योरी यह थी कि यह ज़्यादा नहीं होगा। यहाँ यह है, लीगेट ग्रुप को धूम्रपान करने वालों की मौत में योगदान देने के लिए आंसरदायी पाया गया। तुम्हें पता है क्या, मैं वैसे भी नहीं हारूँगा। ऐसा मुहावरा किसी को भी डरा देगा। अपनी चर्चा पर वापस लौटते हुए मान लीजिए कि आपके फंडामेंटल एनालिसिस के कारण आपके पास एक स्टॉक कम है और स्टॉक आपके अगेंस्ट जा रहा है। आपको कैसे पता चलेगा जब आपका एनालिसिस गलत है, क्योंकि आपने किसी अननोन इंपॉर्टेंट एलिमेंट को नजरअंदाज कर दिया है? वह पोजीशन अक्सर घटित होती है। आप कोई स्टॉक खरीदते या बेचते हैं और यह उस तरह से कार्य नहीं करता जैसा आप सोचते हैं कि इसे करना चाहिए। मैं दिन में छह बार अपने पोर्टफोलियो की स्टडी करता हूँ। पोर्टफोलियो में ऐसे कई स्टॉक हैं जिनके लिए मैं सीधे तौर पर जिम्मेदार नहीं हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई और शॉर्ट टाइम इंक है, वे शॉर्ट हैं क्योंकि बिज़नेस मैगजीन घटिया है, लेकिन स्टॉक वास्तव में स्ट्रोंग है और जहाँ हमने इसे शॉर्ट किया था वहाँ से 10 परसेंट ऊपर है। मैं टाइम लाइफ पोजीशन के लिए जिम्मेदार कंसर्न के पास जाऊँगा और कई प्रमुख क्वेश्चन पूछूँगा।
हमें कब कुछ ऐसा मिलेगा जो वर्ल्ड को आश्चर्यचकित कर देगा? ऐसा कुछ कब होने वाला है जिससे यह एहसास कम हो जाएगा कि यह कंपनी अधिग्रहण के लिए तैयार है? एक तरह से मैं पोर्टफोलियो का नेगेटिव मॉनिटर हूँ। यदि किसी पोजीशन को लेकर कोई प्रॉब्लम है तो मैं रेगुलर रूप से इसकी जाँच करूँगा। यह मुझे यहाँ एक बहुत ही कठिन कंसर्न बनाता है, क्योंकि मैं केवल लोगों से तभी बात करता हूँ जब चीज़ें खराब होती है या जब उनके स्टॉक उस तरह से काम नहीं कर रहे होते हैं जैसा उन्हें करना चाहिए। यदि कोई स्टॉक अपने बेसिक प्रिंसिपल के आधार पर वैसा कार्य नहीं कर रहा है जैसा उसे करना चाहिए, तो क्या यह मार्केट की एक ऐसी एक्शन होगी जो आपकी सोच को बदल देगी? मैं यह मानने की कोशिश करता हूँ कि trading के दूसरे साइड का कंसर्न कम से कम उतना ही जानता है जितना मैं जानता हूँ। मान लीजिए कि मैं टेक्साको को बावन डॉलर पर खरीदता हूँ और यह अचानक पचास डॉलर तक गिर जाता है। जिसने भी टेक्साको को बावन डॉलर में बेचा, उसकी परसेप्शन मेरी परसेप्शन से ड्रामेटिक रूप से अलग थी। यह जानना मेरा कर्तव्य है कि उसकी परसेप्शन क्या थी। यदि आप इसे समझा नहीं सकते तो क्या होगा? स्पष्टीकरण सतही या सीरियस हो सकता है, लेकिन आप आमतौर पर कुछ न कुछ प्राप्त कर सकते हैं। आइए तंबाकू कंपनियों की पोजीशन लें। कुल मिलाकर क्लोज के बाद जो खबरें सामने आई वे बेरिश लग रही थी। यदि कल तंबाकू का स्टॉक मामूली रूप से ऊपर चला जाए और फिर वापस आ जाए तो क्या आप अपनी पोजीशन को कवर करेंगे? मैं इसे वैसे भी कवर करूँगा। मैं न्यूज़ पर पोजीशन को कवर करूँगा। तो एक बार न्यूज़ सामने आने के बाद आपके लिए खेल खत्म हो गया। राइट, यही एकमात्र कारण था जिससे मैं शॉर्ट था। ठीक है, यह क्वेश्चन का आंसर बहुत ही सिंपली देता है। मान लीजिए कि आप लॉन्ग पीरियड की पोजीशन के रूप में तंबाकू स्टॉक को कम करना चाहते थे और मार्केट ने आज की खबरों को नजरअंदाज कर दिया और कल हाई लेवल पर बंद हुआ, तो क्या आप कवर करेंगे? यह मेरे कारणों पर निर्भर करता है। अगर मैं तंबाकू कंपनियों से शॉर्ट रहना चाहता क्योंकि मुझे लगा कि तंबाकू की खपत वर्तमान अनुमान से कहीं अधिक घटने वाली है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर कल मार्केट में तेजी आती है तो मुझे इसका फायदा उठाना होगा और कुछ और बेचना होगा। इसलिए आपको इसकी परवाह नहीं होगी यदि मार्केट ने न्यूज़ पर उस तरह से रिएक्शन नहीं दी जैसी होनी चाहिए थी, जब तक आपको लगता है कि कम होने का मुख्य कारण अभी भी वैलिड था। हाँ, लेकिन अगर न्यूज़ भयानक थी और स्टॉक बढ़ गया था तो मैं यह समझने की कोशिश करूँगा कि ऐसा क्यों है। कभी-कभी मार्केट के पास अधिक इंफॉर्मेशन होती है और अलग एक्शन वास्तव में आपको कुछ बता रही होती है। लेकिन क्या ऐसे एग्जाम्पल नहीं है जहाँ आपका एनालिसिस पूरी तरह से गलत था?
ज़रूर। और आपको इसका एहसास कहाँ हुआ? हाँ, और ज़रूरी नहीं कि इतनी जल्दी। फॉर एग्ज़ाम्पल, मुझे एक ब्रोकर का फ़ोन आता है, जिससे मैंने काफ़ी टाइम से बात नहीं की है। मैं कुछ कागजात इधर उधर घुमाता हूँ और फिर कहता हूँ जेड सी यू के तीस हज़ार शेयर खरीदें। क्या तुम समझ गए जो मैंने कहा? नहीं, और वह हंसता है। यह बिल्कुल सही है, लेकिन यह वैलिड लगता है ना? वैसे भी वह मुझे वापस बुलाता है और मैं अपने सचिव से कहता हूँ कि मैं बाथरूम में हूँ। वह बेचैन होकर दोबारा फ़ोन करता है, क्योंकि क्लोज से पाँच मिनट पहले है और मैं अभी भी अवेलेबल नहीं हूँ। फिर तीन अट्ठावन पर मैंने उसे वापस फ़ोन किया और कहा, क्या आपने अभी तक वह ऑर्डर पूरा नहीं किया है? प्रॉब्लम क्या है? बस इतना बुरा काम करो। बेशक, वह कहते हैं, मैंने स्टॉक का नाम नहीं समझा तो मैं उससे कहता हूँ और इससे पहले कि वह कुछ और कहे, फ़ोन रख देता हूँ। तो अभी आपने इस बुक के सेक्शन को सुना। अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो।